जब मिले थे हम पहली बार, तुम करीब आये थे मेरे तुम्हें मैं अच्छी लगने लगी थी और मैं भी तुम्हें पसंद करने लगी थी तब तुम्हें मेरे साथ वक्त बिताना अच्छा लगता था और मुझे भी तुमसे किया हर वादा सच्छा लगता था गंटों गंटों फोन पर बाते किया करते थे तो और मुझसे मिलने के बाद अक्सर लेट सोया करते थे तो हर बात पर तुम मेरे लिए केर दिखाते थे रूट जाओं मैं कभी तो तुम जट से मनाते थे 25 से 30 किलोमेटर तक रोज मुझसे मिलने आया करते थे और उसके बाद मुझे गुमाने भी ले जाया करती तो क्यों आज साथ होकर भी हम साथ नहीं और क्यों इस रिष्टे में अब पहले जैसे कोई बात नहीं क्यों हमारे वो पहले जैसे हालात नहीं और क्यों आज मेरे हाथों में तेरा हाथ में एक छट के नीचे रहकर भी तू अजनेबी बन गया है पता नहीं तू अचाना कितना क्यों बदल गया है ऐसा नहीं कि मैंने तुम्हें समझाने की कोशिश नहीं की पर कभी तुमने ही ये रिष्टा बचाने की कोशिश नहीं की एक अरसे से जिंदगी को ऐसे ही अजस्ट कर रही थी और जो हो रहा था मेरे साथ उसे बेमन से accept कर रही थी और तो मेरी इसी बात का फायदा उठा रहा था मैं दिल लगा रही थी तो दिमाग चला रहा था पर कब तक पर कब तक इन रिश्टों को घचिता जाये फिर से तूट जाएगा पर इस बार में खुद से एक वादा करूँगी दूसरों से कम और खुद से प्यार जादा करूँगी मैं हस्ती रहती हूँ अक्सर इसलिए कोई जान नहीं पाता और इस हसी के पीछे का दर्द कोई पहचान नहीं पाता अब किसी को इतना पास नहीं लाँगी मैं और जरूरी नहीं कि जबरदस्ती रिष्टों को निभाया जाए जूटी मुस्कुराहटों से बेमतलब सबको हसाया जाए हम अक्सर यह सोचकर चुप हो जाते हैं कि लोग क्या कहेंगे रिष्टेदार क्या कहेंगे पर जिन्होंने कभी आपका दर्द जाने की कोशिश तक नहीं की आप उनसे क्या उम्मिद रखें और इस दर्द में रहना है या इससे बहार निकलना है इसका फैसला सिर्फ आप कर सकते हैं जरूरी नहीं कि अगر आपके पैरेंट्स के Train's अच्छे हो तो आपके भी हो और जिस सिचवेशन को आप फेस कर रहे हैं उसे आप ही बखू कुछ भी जानते और कोई नहीं और जो आपको समझता होगा वो आपके सिच्वेशन को भी समझेगे और शायद हमारा सफर यहीं तक हो यह सोचकर अच्छी मेमरीज को अपनी डायरी में रखकर उस चैप्टर को बंद कर देना चाहिए क्योंकि हो सकता है आपकी किताब में कहानी नहीं किस से हो और अगर आप चाहते हैं कहानी लिखना तो आपको अपनी कहानी का में हीरो खुद बनना होगा क्योंकि अगर आप किसी और को अपनी कहानी का में हीरो बनाएंगे तो आपकी कहानी अधुरी रह सकती है लेकिन अगर आप खुद अपनी कहानी का हीरो बनेंगे तो आपकी कहानी जरूर मुकमा लोगी शुक्रिया